पवाई नदर में सिद्ध इस्तल हनुमान भाटा के विकास को लेकर भक्त जनों द्वारा लगातार मांग की चारी है ऐसी कड़ी में जहां पर कॉंग्रेस कमेटी पन्ना प्रवक्ता एवम प्रदेश कोर कमेटी मध्रदेश कॉंग्रेस आईटी स्रदस्यर राम वीर सिवारी ने भाजपा सरकार को आड़े हांतों लेते हुए कहा कि मध्रदेश भाजपा की 15 वर्षों से सरकार है परना जिले में हमेशा से भाजपा के मंतरी सांसत रहे पवाई में सिफ धार्विक भावना से वोट बटोरने लेकिन यहां का विकास आज भी अधुरा पड़ा है श्रीतिवारी ने बताया कि बुंदेल खंड में प्रसित प्राचिन सिध इस्तल श्री हनुमान भाटा आज भी अपने अस्तित्व के लिए संखर्ष कर रहा है यहाँ पर आज तक वहां तक पहुचने सड़क मार्ग नहीं बनवा पाए हैं कई वर्षों से स्विक्रतिक कार को नहीं करवा पाए हैं श्रीतिवारी ने कहा है कि हनुमान भाटे तीर्थ शेत्र पवाई जो की अपनी आलोकिक और प्राक्रतिक चमतकारी शक्तियों के लिए संपूर मध्रदेश में प्रसिद है यहाँ पर भगवान महांकाल भगवान नरसी जी के साथ कलियुक के देव श्री हनुमान जी महराज की चंदेल कालिन पाशान प्रतिमाय साक्षात विराजबान है यहाँ पर श्री राधा रानी सरकार श्री राम जान की मंदिर और साथ ही में धूलिया मट सिद महराज की समाधी और माता कलेही का प्राचित मंदिर और साथ ही में भगवान शंकर का साथ ही में अनुपम प्राकृति के धरोहर यहां पर परेटेकों को अपनी और आकरशित कर दी है यहां पर प्रतेक वर्ष एक जनवरी को विशाल मिला लगता है जहां पर लाकों की संग्या में श्रधालू भक्त दर्शन करने के लिए यहां पर आते ही ऐसी मानेता है कि जो भी श्रधालू भक्त सची श्रधा भक्ती से मंगलवार और शरिवार को यहां पर मत्था टेकता है उसके सारे मनोकामनाय पूरी होती है श्रिदिवारी ने कहा कि जल्द से जल्द कारे को पूर्ण किया जाए अन्यथा आंदुलन करने के लिए विवश होना पड़ेगा साथी में शाचिन प्रिशासन को चाहिए कि ऐसी प्राचीन इस्थल जहां पर समूचित सौंदर या इवं विकास हो सके ऐसी सिद्ध तेर्थिस्थलों को परेटन से चोड़ा जाए कि आप सब भी जानते हैं कि हमारे पन्ना जिले में पवाई दहसीन में प्राचीन से दिस्थल है जो कि आज भी अपने अस्तित्त्य के लिए संगर्ज कर रहे हैं यहां पर भारती जंदा पार्टी की लगादार पंद्रह वर्ट्सों से सरकार्ण चलिया रही है जहां पर ब पूट पाम अ यहां की विकास की तरफ ध्यान ने हैं रहे हां यह वही सिद्रस तल है अनमान भाटब जहां पर भगवान स्था और सिंग भगवान की विशक्सिरति महाराज मंद्ध जी महराज कि प्रत प्रतिमाय विरास हमाएं यहां पर चंदेल कालीन मंदर ढोली मत यहां पर भगवान शरी कृषण का विसाल मंदर है यहां पर माता कलेही का प्राचीन मंदर है यहां पर सुध्ध महराज की समाधी है यहां का प्राक्रतिक सौंदर देखने को वनता है ऐसे सिद्ध स्थल को आज तक परटन स्थल से नहीं जोड़ा गया हूँ परटन स्थल से जोड़ दिया जाता तो आज हमारे भनवान भाटे का विकास को जाता है साथियों बताना चाहूंगा कि यहां पर प्रतिक वर्स एक जन्वरी को विसाल मेला लगता है जिस पर दूर दूर से लाखों सरद्धान यहां के दर्सन के लिए आते हैं लेकिन भारती जन्ता पार्टी की सरकार नाकामी के बारा यहां का संस्थ निकास नहीं हो पाया यहां पर अगर इस स्थल को परेटन स्थल जोड़ दिया जाता है यहां पर इस कई वर्सों से पड़े अधूरे कार सलक निर्माण जो स्चीर हनमान भाटे की ऊपर जाती है कि इस कार को कर दिया जाता है कि यहां पर एक लिप्ट का प्रबंद किया जाए ताकि जो जिसको चलने में कटनाई होती है इनको वाँ के बढ़ने में कटनाई होती है कि उन्हें के लिए एक सुभधा हो सकते जो कि यह मेरी मांग नहीं इस परवई विधान सवाथ छेत्र के प्रतेक जंजन की माम है कि और अगश को जल से जल पूरा नहीं गया था तो पवई छेत्र की जंटा पवई छेत्र का वासी इस स्विधस्तल के लिए संघर्ष के लिए सड़कों अपर रोत रहेगा जिसकी जुम्मिजारी श्याम सरकार की होगी प्रसासन की होगी लोगों के धर में भाणाव से जुड़ा एक कैंडर है अनमान भाटा जिसके कारव से जल से जल पूरा वाईज ओफ फ्रैट्स के अपवई से रविशंगर सोनी के लिपूर्ट